नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अनेकेडवी पीसी संकल पर मैं हूँ अनों पुपाध्या लेकर आया हूँ एक ऐसे समाचार को जिसको सुनकर आप प्रसंद हो जाएंगे जिसको सुनकर आप खुश हो जाएंगे दोस्तों 74 वा गरतंत दिवश आने वाला है आजादी के 75 वर्श हम मना रहे हैं अमरित काल और इस समय भारत के प्रदान मंत्री ने एक ऐसे बात की गोशां की है जिसको सुनकर आप खुश हो जाएंगे परम वीर चक्र सहीदो के नाम पर अंडमान की 21 दीपो का नाम रखा जाएगा ऐसा कहा गया है आईए न्यूज को देखते हैं उसके बाद इस पर और भी चर्चा करते हैं तो दोस्तों आपके स्क्रीन पर दा हिंदू का ये न्यूज देखने को मिल रहा होगा और इस निकोबार आईलेंड्स के बारे में बात करें तो टोटल आप देखेंगे तो टोटल अंडमान निकोबार में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो टोटल आपको जो आईलेंड्स नजर आएंगी वो 572 आईलेंड्स है और इस 572 आईलेंड्स के अगर हम बात करें दोस्तों जिसमेंसे चौबिस अंड़मान में है और बारा निकोबार में है यानि के कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो 572 में से 36 ऐसे ऐसे ऑइलेंड से जहां लोग रहते हैं बाकी सारे निर्जन इसक एलावा अगर हम और भी बात करें दोस्तों तो आपको पता है कि इसके पहले 2018 के अगर हम बात करें तो नील आइलेंड और हेवलक आइलेंड को जो है उसका नामानकरण शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप में किया जा चुका है ठीक है अब दोस्तों आपको ध्यान रखना होगा 23 जन्वरी यानि कि जब आप ये विडियो देख रहे हैं उसके एक दिन बाद 23 जन्वरी को दोस्तों आप जानते हैं कि नेता जी सुभाज चंद्र बोस की जन्मतिति है और उस दिन हम उनके याद में 23 जन्वरी से लेकर और 30 जन्वरी जिस दिन सहीदी दिवश है यानि कि जएस दिन पापु की हत्या होई थी तब तक हम पूरा गरतंत दिवश को सेलीडेट करते हैं नेता जी सुभाज चंद्र बोस की याद में जो पराख्रण दिवश मनाया जाता है 23 जन्वरी को उसी 23 जन्वरी को अगर हम बात करें तो 23 जन्वरी को जो पराकरम दिवश मनाया जाता है उसी दिन जो है अनमान निकोबार के 21 बिनाम दिपो का जो है वो नामांकरन करने का जो है वो घोशना किया जाएगा और ये 21 परमवीर चक्र सम्मानिस सहीदो के नाम पर रखा जाएग और इसको 23 जन्वरी को विडियो कॉन्फरेंसे के माध्यम से प्रधान मंत्री मोदी जी जो है वो इन दीपो का नामांकरन करेंगे ठीक है तो 23 तारीक को हम देख रहे हैं पराकरम दिवश है और ये सुवाच्छंद बूश जी यानि कि नेता जी के याद में जो है वो ये दि जुद्वीप है ना तो ये नामांकरन की प्रक्रिया अगर हम बात करें दोस्तों तो हम जान रहे हैं कि जब 2014 में बीजेपी के गौवर्मेंट आई यानि कि वर्तमान जो सरकार आया इस सरकार के आने के बाद अगर हम बात करें तो हमने देखा कि नेता जी के उपर यानि कि जो है वो नाम जो है वो निता जी दीप कर दिया गया लेकिन इसके अलावा उन्होंने दो और आईलेंड जो थे उनका भी नामांकरन जो है वो किया आपके स्क्रीन पर आप देखेंगे दोस्तों तो आपको ये हैवलोग आईलेंड और नील आईलेंड जो है वो देखने को को जो है याद करते हुए और ये निता जी की आपको प्रतीमा नजर आ रही है निश्टा करतव और बलीदान ये लिखा हुआ है ना निता जी के शब्द जो है लेकिन अब इस पर हमको ध्यान देना है कि जैसा कि मैंने कहा कि सबसे बड़े जो द्वीब हैं और टोटल जो 21 द काल आया तो नेता जी को अलग-खूमों से लगतार वो सम्मानित किया जा रहा हुआ उनके जहनति चेह प्राकरम दिवश मनाय जाने लगा आर ये फैसला इस सरकार के काल में हुए और उनसे जुड़े काफी सारे दस्तावेज जो है नेता जी से जुड़े वो साप्यूनिक किये गए अब जब यह सारी की सारी बाते होई तो कुछ लोगों ने ये भी कहा कि ये पूरा का पूरा जो प्रधान मंत्री जी ये काम कर रहे हैं वो सारा का सारा जो है क्योंकि बंगाल की राजनिती में जो है वो मोधी जी जो है काफे इंट्रेस्ट ले रहे हैं और बंगाल के राजनिती में जो है वो अपने आपको बहुत मजबूत करना चाहते हैं इसने जोड़ना चाहते हैं अब ये देखे राजनितिक चीज है इस पर हमें कुछ नहीं बोलना है ठीक है लेकर हम क्या बात कर रहे हैं हम रॉस आइलेंड्स के बारे में हम बात कर रहे हैं जिसका नाम जो है वो निताजी के नाम पर रखा जा चुका है और इसके अलावा हमन आप याद रखिएगा हो सकता है कभी प्रश्ण आप से इस पर पूछा जा सके अब इसके अलावा एक बात और भी हो रही है कि ये जो संगराला बना हुआ है नेताजी के नाम पर ठीक है इसका फिर उद्धाटन जो है वो करने के बारे में बात की जा रही है और अमरित काल आया यानि कि अजादी के अमरित महुत 75 वर्श जो हुए है इसमें पूरा का पूरा सरकार का ये योजना है कि इस अमरित काल में हम ऐसे सारे वीरो को जो है वो वापस लाएं लोगों को बताएं उनके बारे में जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो हमारे आदिवाशी जो हमा अब कुल मिलाकर ये भी बात किया गया है कि जो 21 द्वीप हैं इस 21 द्वीपों का जो नामांकरण है वो परम बीर चक्र से सम्माने जितने सहीद हैं उन सहीदों को याद में रखते हुए उनका नामांकरण किया जाएगा और उसी दिन जो है प्रधान मंत्री जो है वो नित जाटन करने का जो प्रक्रिया है वो चलेगा ठीक ना इसके लिए अगर हम बात और भी कहें दोस्तों तो 23 जनवरी को अगर हम बात करें तो 23 जनवरी को 80 युवाओं को जो है वो नेता जी सुभास चंद्र बोस के जैनती पर जो है यह परमिशन दिया गया है कि वो संसद मे जाकर जो श्रद्धांजली भी देंगे अब इस युवाओं को जो चुना गया है उसमें से लड़कियां और लड़कों को सामिल जो है वो किया गया है जो कि इस पर जो है यह सम्द्धांजली अर्पित करेंगे या आप अपने स्क्रिन पर देखिए यह पुरानी तस्पीर जब निता जी को जो है श्रद्धा शुमन अर्पित करते हैं विप्रधान मंतरी मोधी नजर आ रहा है अब किनके किनके नाम पर रखा जाएगा तो आप अपने स्क्रिन पर देख रहे हैं दोस्तों कि यह हमारे सबसे पहले परमवीर चक्र वीजेता आपको नजर आ रहा है आपके स्क्रिन पर आपको देखने को बिल रहा है बड़े ध्यान से आप देखेंगे तो यह मेजर सोमनात सर्मा जी है जो कि हमारे सबसे पहले परमवीर चक्र वीजेता है और इनके नाम पर जो है जो सबसे बड़ा आईलेंड है वहां का उनके नाम पर जो है वो रखा जाएगा, ठीक न, मेजर सोमनाज सरमा जी जो की कुमाउध रिजिमेंट के थे और चौथी कुमाउध रिजिमेंट के थे और यह डेल्टा कंपनी के जुर अधिकारी थे, पाकिस्तानी घुस्पैट के समय अगर हम बात करें तो ये श्री नगर एयर बीश की सुरक्षा का जिम्मा जो था वो मेजर सोमनास सर्माजी को जो है वो दिया गया था 22 अक्टूबर 1947 की अगर हम घटना को याद करें दोस्तों तो 22 अक्टूबर 1947 को सूचना मिली थी कि पाकिस्तानी जो हैं वो घुस्पैठ करने वाले हैं और एयर बीश पर दुश्मन का कबजा होने वाला उसके पहले ही भारतिय सेना कश्मीर जो है अगर ना पहुच पाती तो एक बहुत बड़ा नकसान जो है वो भारतिय सेना को हो सकते था ठीके ना क्योंकि कि अगर भारतिय सेना नहीं पहुँच पाती तो पाकिस्तान जो है वो श्रीनगर पे कबजा कर लेता लेकिन भारतिय सेना के जवाने ने जो पाकिस्तानी हैं उनके मनसुबे को पूरा पूरा बरबाद कर दिया 23 अक्टूबर 1947 को दिल्ली के पालम एअरपोर्ट से साइनिक और हत्यारों के साथ स्रीनगर पहुचाया गया और 31 अक्टूबर को मेजर सोमना सर्माज भी श्रीनगर पहुच गए जहां मेजर सर्मा जी जो है इनका हाथ जो है वो टूटा हुआ था इस पर प्लाश्टर लगा हुआ था फौकी खेल रहे थे इसके चलते जो है इनके हाथ में फ्रेक्चर आ गया था लेकिन उसके बाद भी अगर हम बात करें तो इन्होंने अपने दर्द की परवाह नहीं की और इन्होंने जो है युद्य छेत्र में जाने की अनुमती में ली और वहां जाके इन्होंने युद्ध का जो इनको एक कमांड सौपा गया ठीक है ना तो मेजर सर्मा जो है इनका एक ही उद्देश था वो उद्देश ये था कि किसी भी प्रकार से जो पाकिस्तानी किलोमेटर दूर बढ़गाम तर पहुंच गया हैं और उस समय अगर हम बात करें तो तीन नॉंबर 1947 को सुबह सुबह मेजर शर्मा अपने टीम के साथ बढ़गाम पहुंचे और वहां जाकर पोजीशन ली और किसी तरह बचाया और उसी समय जो है तो यह हम आपको देख र एरपोर्ट पे आपको नजर आ रहा है जो बचाने के लिए ठीक है दूसरे जो है हम कैप्टन करम सिंग जो है जो की पहले सिक जो है थे जिनको की परमभीर चक्र मिला था इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके अलावा तीसरे जो है मेजर राम रगोबा राने जिनको परंबीर चक्र मिला था इंडो पाक वार 1947-48 के लिए इसके अलावा गर हम बात करें तो परंबीर चक्र नायक यदुनात सिंग जी थे इसके अलावा हम बात करें तो कंपनी हवलदार मेजर पीरू सिंग सेखावत जी जो के 6 राजपुदाना राइफल्स के थे और इंडो पा हम गोर्खा राइफल के हैं इनको मिला था इनके अलावा अगर हम बात करें तो परंबीर चक्र मिजर धन सिंग थापा हैं इनके अलावा गर हम बात करें तो परंबीर युद्धा अब्दुल हमीद को कौन नहीं जानता है दोस्तों 1965 के जुद में भारत की सीना ने पाकिस् रहीद अब्दुल हमीद ने जो है वो निस्ताना भूद किये थे इनके अलावा गर हम बात करें तो ए बी तारा पोरी जी जो है जिनकों के परमबीर चक्र जो है वावाज मिला था 1965 का जो पाकिस्तान का युद्ध था उचके खिलाप इसके अलावा परमबीर चक्र लांस ना अफिसर निर्मल जी सिंग सेखोन थे जिनकों की मिला था इनके अलावा अगर हम बात करें तो मेजर रामस्वामी परमेश्वरम जो है इनको परमबीर चक्र मिला था इनके अलावा अगर हम बात करें तो कारगिल की लड़ाई में कैप्टन विक्रम बत्रा जी को जो है को जो है वो मौत के गाट उतार दूँगा 24 वर्ष के उम्र में देश के लिए सहीद होने वाले कैपटन मनुझ कुमार पांडे जी जो है यह आपको देखने को मिल रहे है इसके अलावा सुभेदार संजय कुमार जी को जो है यह भी जो है इनको गोर्खा राइफल के थे इनक को भी जो है जो कि 18 ग्रेडिर्स के थे इनको भी ओपरेशन बिजय जो चला था कारगेल युद में उनके लिए जो है इनको परमबीर चक्र मिला था तो यह जितने भी हमारे परमबीर चक्र वीजेता थे कुछ को मरनो परांत और कुछ को जिवित अपने जुद्ध कौसल के इनके चलते आज हम सुरक्षित हैं और इनके सम्मान में भारत सरकार का जो ये पहल है जो इनके नाम पर जो है दीपो का नाम रखा जा रहा है ये बहुत ही बढ़ियां है मुझे लगता है कि सिसरेश्टर और भी जो हो सकता है था इनके बारे में सुनकर मतलब की अगर कहें तो मैं आपको पता रहा हूँ रोम रोम पलकित हो जाता है शब्द नहीं होते हैं क्या बोलू समझे में नहीं आता है लेकिन बस इखीच समझ में आता है इनके सामने शीष नवाने का मिले करता है तो दोस्तों ये रहा आज का शेशन कैसा लगा जरूर बताईए और इसके अलावा अनकेडमी पर आप सभी के लिए बहुत रिशानदार ओफर चल रहा है दोस्तों इसका लाव उठा सकते हैं अगर आप UPPSC का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप UNOPTEN CODE के माध्यम से जो है वो सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं 24 महिने के फी में 3,000, 12 महिने पे 2,060 6 महिने पे 1,680 और 3 महिने पे 940 रुपाय आपको डिसकाउंट मिल सकता है CODE UNOPTEN यूज करना है आपको अगर पहले हैं अकेडमी का आपने सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है और रिन्यू कर रहे हैं तो नए मुबाइल नंबर और नए इमेल आइडी का ही प्रियोग करें इसके लाव बात करें तो आरो यारो के लिए जो बैच है सब्सक्रिप्शन में और रहे हैं इसके लाव बात करें है यह सारा प्रॉशेस है जिसके माझ्यम सी आप अपनेकरमई के अब डाउन लोड करके और अनेकरमई पर जो भी Qourses है उसका लाव उठा सकते हैं free classes भी आती है वो भी देख सकते हैं 10 code के माझ्यम से free classes देख sup step कर आपको सब्सक्रिप्शन भी लेना नहीं प्लिए सकते हैं, काफी जारे ड्वांटेज हैं, फैदा उठा सकते हैं, ठीक है, चलिए दोस्तों, अपना फिर्ट बैक जरूर दीजिएगा, बिलते हैं, और शेशन में आपके साथ कुछ और न्यूस का अनिलाइसिस करते हुए, तो अपना ध्यान रोकिए, स्वस्तर रहें मस्तर हितन दूस्वे, हस्ते खिलते मुस्तरते वे जीवन का अनिलेजिए, जैन जिर अपहरत